हेलो दोस्तों, एक बार फिर से स्वागत है आपका शिक्षक शिक्षा अर्थात टीचर्स एजुकेशन में। और आज का हमारा टॉपिक है curriculum of pre primary education अर्थात पूर्व प्राथमिक शिक्षा का पाठ्यक्रम। हेलो दोस्तों, मैं हूं अवि सिरोही और आप देख रहे हैं CUCCESS POINT AGRA। और आज आप शिक्षक शिक्षा का Part-C देख रहे हैं और आज का हमारा टॉपिक रहेगा curriculum of pre primary education अर्थात पूर्व प्राथमिक शिक्षा का पाठ्यक्रम क्या होना चाहिए, ठीक है ना। तो अब हम इसको जानेंगे पूर्व प्राथमिक शिक्षा के पाठ्यक्रम को कि आखिरकार हमने पूर्व प्राथमिक शिक्षा के पाठ्यक्रम में क्या-क्या चीज़ें हमें समझनी चाहिए। चलिए तो शुरू करते हैं। पूर्व प्राथमिक शिक्षा के पाठ्यक्रम को हमने एक ग्राफिक्स से समझाया गया है। इस ग्राफिक्स को अगर आप ध्यान से देखेंगे तो आपको समझ में आएगा कि पूर्व प्राथमिक शिक्षा को किस तरीके से डिवाइड किया जा सकता है। मैं आपको बता दूं, जो लोग B Ed, B T C, B और एम एड के एग्जाम दे रहे हैं, उनके एग्जाम में ये क्वेश्चन कंपलसरी है, आना ही आना है। तो आप समझ लीजिए कि आपके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न लेके आया हूँ आज, आज। और सी टेट और यूपी टेट वालों के लिए तो बेहद ही महत्वपूर्ण। चलिए तो समझते हैं पूर्व प्राथमिक शिक्षा का पाठ्यक्रम। तो इस ग्राफ से आप समझने की कोशिश करना कि आखिरकार हमने इसमें किस तरीके से किया है। सबसे पहला इसका पॉइंट्स लिया है बाल मनोविज्ञान तथा अधिगम, यानी कि अगर हम पाठ्यक्रम में बनाते समय ध्यान दें तो सबसे पहले हमारा जो पॉइंट रहेगा वो बाल मनोविज्ञान तथा अधिगम का रहेगा कि हम इसमें किस तरीके से ये सारी चीज़ें समायोजित कर सकते हैं। उसके बाद दूसरे नंबर पर हमने रखा है पूर्व बाल्यावस्था एवं देखभाल, यानी पूर्व बाल्यावस्था में हमें कैसी देखभाल करनी चाहिए, किस तरीके से देखभाल करनी चाहिए, ये आप इस ग्राफ में देख पा रहे होंगे। इसी तरीके से अगर इसका हम अगला चरण देखें तो अगले चरण में आप देखेंगे शिक्षण कार्यक्रम एवं नियोजन तथा प्रबंधन, यानी कि शिक्षण कार्यक्रम को किस प्रकार से बनाया जाए तथा उसे किस प्रकार से मैनेज किया जाए, ये सारी चीज़ें हम इसमें देखते हैं। इसी प्रकार अगले चरण में हम देखेंगे कि छात्रगत शारीरिक कॉमा मानसिक कॉमा संवेगात्मक विकास किस प्रकार से हमें इसमें रखना है। और आगे बढ़ेंगे इसी चरण में और आगे हमारा रहेगा भाषागत सौंदर्यानुभूति तथा सामाजिक विकास। और इसका अगला चरण देखेंगे स्वास्थ्य एवं स्वच्छता, यानी कि हम इसके सारे चरणों को देखते जाएं तो एक चरण दूसरे चरण से जुड़ा हुआ है, कनेक्टेड है। इसी प्रकार ये स्वास्थ्य और स्वच्छता भी इसी का एक पार्ट है जो कि हमें ध्यान में रखना चाहिए इसका पाठ्यक्रम बनाते समय।
अगला पॉइंट रहेगा आदत निर्माण, क्योंकि अगर हम पूर्व प्राथमिक शिक्षा की बात कर रहे हैं तो उसमें आदत निर्माण भी एक महत्वपूर्ण अंग है। और सबसे अंत में है आपका पारिस्थितिक समस्याएँ, यानी कि किस समय पर किस तरीके की सिचुएशन हमारे सामने क्रिएट हो रही है और उस सिचुएशन को हैंडल करने के लिए हमें किस तरीके से पाठ्यक्रम में समायोजन करना चाहिए। तो ये जो ग्राफ है, आप इस ग्राफ को देखकर आधे से ज़्यादा चीज़ें अपने आप समझ सकते हैं। अगर आपने ये ग्राफ समझ लिया तो एक बार में ही आप इस पूरे प्रश्न को एक्सप्लेन कर सकते हैं और इस ग्राफ की सहायता से कम से कम चार पाँच पेज आप, आप एग्जाम में लिख सकते हैं। और जो लोग सी टेट या यूपी टेट देंगे वो यूपी टेट में ये समझ लीजिए कि कभी भी आपको पूर्व प्राथमिक शिक्षा का पाठ्यक्रम पूछा जाए तो इनमें से अगर कोई भी ऑप्शन आपको दिखता है, ठीक है, तो आप उस ऑप्शन को आंखें बंद करके टिक कर सकते हैं, क्योंकि ये जो पाठ्यक्रम के जो अंग हैं वो अंगों को हमने इसमें एक ग्राफ से जो एक्सप्लेन करने की कोशिश की है, बहुत ही रुचिकर तरीके से एक्सप्लेन करने की कोशिश की है, अगर आपने इसको ध्यान से समझा होगा तो, ठीक है ना। चलिए इसी में अब आगे बढ़ते हैं और देखते हैं कि वर्तमान भारतीय समाज में जो प्रवृत्तियाँ उभर रही हैं उनमें विस्तार क्षेत्र की दृष्टि से बालकों के मन को समझा समझते हुए स्थितिगत समस्याओं के अधिगम की व्यवस्था करनी चाहिए तथा सुकुमार मन होने के कारण उनकी देख रेख की व्यवस्था करते हुए शिक्षण कार्यक्रमों का बालकों के लिए नियोजन तथा प्रबंधन करना चाहिए। बालकों का सर्वांगीण विकास हो सके उसके लिए छात्रों की मानसिक योग्यताओं को ध्यान में रखते हुए सामाजिक कौमा मानसिक कौमा शारीरिक कौमा संवेगात्मक सौंदर्यानुभूति भाषागत पक्षों को उभारने पर बल देना चाहिए। सबसे महत्वपूर्ण बात इसमें आती है सुकुमार मन होने के कारण। सुकुमार मन का मतलब है यहाँ पर आपका कि बच्चा जो होता है उसका मन जो होता है वो बिल्कुल नया होता है और उसमें कुछ भी नहीं होता। जैसा कि किलपैट्रिक ने कहा है कि बच्चा एक कोरी स्लेट है, उस पर जो चाहे वो लिखा जा सकता है। इसी तरीके से यहाँ जो, जो सुकुमार वर्ड का प्रयोग किया गया है, वो सुकुमार वर्ड से मतलब ये है कि बच्चा यहाँ पर हमारे लिए बिल्कुल नया है, उस पर हम जो चाहें वो चीज़ें लिख सकते हैं, ठीक है ना। तो जो प्रवृत्तियाँ हमारे सामने आ रही हैं, बालकों की जो मन की दशा है उसको समझने के लिए सारी चीज़ों को हमें देखना पड़ेगा। चलिए तो प्रारंभ करेंगे अब प्रायोगिक पाठ्यक्रम यानी कि प्रैक्टिकल Curriculum किस प्रकार से हम लोग इसमें समायोजित करेंगे। चलिए तो प्रायोगिक पाठ्यक्रम का जो सबसे पहला पॉइंट रहेगा उसको आप एक बार समझने की कोशिश करें क्या है इसमें। प्रयोगात्मक पाठ्यक्रम के अंतर्गत विशिष्ट आवश्यकता वाले बालकों के लिए ऐसे क्रियाकलापों की व्यवस्था की गई जिनमें उनका सृजनात्मक विकास हो सके। इसके लिए चित्रांकन एवं पेंटिंग, कॉमा संगीत, कॉमा नृत्य, कॉमा कहानी, कॉमा कथोप कथक और भ्रमण से संबंधित क्रियाकलाप कराए जाएं।
तो इन सब चीज़ों में बच्चे को एक ऐसी चीज़ मिलती है जो कि वो कर कर सीखता है, यानी करके सीखने वाली चीज़ है। इसीलिए इसको हमने प्रायोगिक पाठ्यक्रम के अंतर्गत रखा है, यानी कि प्रैक्टिकल Curriculum में समायोजित किया है। जैसा कि आपने देखा होगा चित्रांकन यानी कि पेंटिंग। पेंटिंग में बच्चा जो है हमेशा अपनी मन की सृजनियों को देखता है और उनको निखारता है। इसी प्रकार संगीत से भी बच्चा करके देखता है, नृत्य यानी कि डांसिंग से भी बच्चा सीखता है। बच्चों को कहानियाँ सुनाई जाती हैं, महापुरुषों की कहानियाँ, कुछ लोकल कहानियाँ सुनाई जाती हैं, कथोपकथन यानी कि कथन भी सुनाए जाते हैं तथा उन्हें टूर पर भ्रमण करके भी सिखाया जाता है। ये सब आते हैं प्रायोगिक पाठ्यक्रम के अंतर्गत, ठीक है ना। अब प्रायोगिक पाठ्यक्रम में ही हम देखें कि इसके साथ ही शिक्षण अभ्यास, इंटर्नशिप एवं प्रायोगिक अनुभव में निरीक्षण, बाल क्रिया कार्यक्रम नियोजन को भी रखा जाना चाहिए। पूर्व प्राथमिक विद्यालय के प्रशिक्षुओं को शिक्षित करने के लिए सत्रीय आकलन, कॉमा सत्र या टर्म प्रपत्र, संगोष्ठी, सहभागिता आदि के कार्य को निर्दिष्ट किया गया है। मौखिक तथा लिखित प्रायोगिक वस्तुनिष्ठ प्रकार की सेमेस्टर परीक्षाओं का व्यवस्थापन भी किया जा सकता है। यानी कि इसमें हमने सारी चीज़ें समायोजित कर दी हैं। प्रैक्टिकल जो Curriculum है, प्रैक्टिकल Curriculum में हमने सारी चीज़ों का समायोजन करने से तात्पर्य क्या है, यहाँ पर है पूर्व प्राथमिक शिक्षा और शिक्षा के लिए सत्रीय आकलन, जो सेशन, टर्म, ठीक है, ग्रुप डिस्कशन और सेमेस्टर की परीक्षाएँ और प्रैक्टिकल, ये सारी चीज़ें हमने इसमें इंक्लूड की हैं। और इन सब चीज़ों को इंक्लूड करते हुए हम देख रहे हैं कि ये जो Curriculum बन के आएगा वो पूर्व प्राथमिक स्तर के लिए सबसे ज़्यादा महत्वपूर्ण और योग्य, उपयोगी होगा, क्योंकि बच्चा इस पाठ्यक्रम के अंतर्गत सारी चीज़ें करके सीखेगा और जहाँ करके सीखता है बच्चा वहाँ पर उसका जो विचार होता है वो बहुत ही महत्वपूर्ण होता है और वो आसान से आसानी से वो सीख पाता है और वो ज़िंदगी भर उसके मस्तिष्क पटल पर छप जाता है। चलिए इसी में अब देखेंगे हम structure and Curriculum of, of elementary और प्राइमरी Teacher Education, अर्थात प्रारंभिक या प्राथमिक शिक्षक शिक्षा का ढांचा एवं पाठ्यक्रम किस प्रकार का होना चाहिए। चलिए इसको हम एक आ, कुछ पॉइंट से समझने की कोशिश करेंगे। प्राथमिक शिक्षक शिक्षा के ढांचे को दो भागों में बांट सकते हैं। प्राथमिक शिक्षक शिक्षा के भाग, ढांचे को हमने कितने भागों में बांटा? दो भागों में। पहला पार्ट है इसका प्राथमिक शिक्षा यानी कि प्राइमरी लेवल, जो कि कक्षा एक से लेकर पाँच तक के बच्चों के लिए होता है। इसी प्रकार इसका सेकंड जो पार्ट है वो है आपका उच्च प्राथमिक शिक्षा, जिसे हम जूनियर लेवल कहते हैं, यानी कि छः से लेकर आठ तक, कक्षा छः से लेकर आठ तक। अच्छा, ये जो होता है इसकी जो उम्र होती है वो चौदह वर्ष पंद्रह वर्ष तक की आयु के बच्चे के लिए रखा गया है। और जो प्राथमिक स्तर है वो बच्चे के लिए जो है आ, मैं आपको बता दूँ दस वर्ष के बच्चे तक के लिए रखा गया है। अच्छा, इन दोनों स्तरों पर प्रस्तावित उद्देश्य पाठ्यक्रम को प्राथमिक स्तर पर उपयोगी माना गया है। यानी कि इन दोनों स्तरों पर जो प्रस्तावित उद्देश्य हैं पाठ्यक्रम में, वो हमने सबसे पहले प्राथमिक स्तर को ही माना है। यानी दोनों का उद्देश्य केवल प्राथमिक स्तर ही है, यानी कि हम प्री प्राइमरी या हायर प्राइमरी दोनों को ही समझें तो वो क्या हो गए, प्राथमिक स्तर के ही माने जाते हैं। अच्छा, अब बात करेंगे हम सबसे पहले कक्षा एक से पाँच तक तथा कक्षा छः से आठ तक शिक्षा के उद्देश्य कौन से कौन से हैं। नंबर एक है भावी प्रशिक्षुओं के मध्य प्राथमिक स्तरीय मनोविज्ञान तथा समाजशास्त्री तत्वों का अवबोधन विकसित करना, यानी कि हम मनोवैज्ञानिक तरीके से इसमें विचार विमर्श करेंगे। दूसरा पॉइंट रहेगा हमारा अधिगम, अनुभव, संचयन के साधनों से उनको अवगत कराना। यानी कि अधिगम जो कम करा रहे हैं, अधिगम का मतलब बच्चे के सीखने की प्रक्रिया को आगे बढ़ा रहे हैं, लर्निंग को सिखा रहे हैं, उसको जो है क्या है कि कौन से कौन से साधनों का यूज करना है, कौन से कौन से संसाधनों का हमें प्रयोग किया, वो सारी चीज़ों को अवगत कराना है। इसी प्रकार तीसरा पॉइंट इसका रहेगा जिज्ञासा, कॉमा कल्पना तथा सृजनात्मकता करने हेतु कौशलों की प्राप्ति हेतु सक्षम बनाना है। यानी कि बच्चे की जिज्ञासा क्या है, वो कल्पना क्या करता है, उसके अंदर क्या जो क्रिएटिविटी है, ठीक है, इन सब चीज़ों को हमने इंक्लूड किया इसमें तीसरे पॉइंट में। तो उसको इस चीज़ के लिए हमें एलिजिबल बनाना है कि वो इन सब चीज़ों का यूज कर पाए। इसी प्रकार अब हम देखेंगे नंबर चार। तो नंबर चार जो रहेगा वो रहेगा सामाजिक एवं संवेगात्मक समस्याओं के अवबोधन हेतु क्षमता विकसित करना। यानी कि हम अगर इसको अपने मानसिक स्तर की बात करें तो मानसिक स्तर पर समझते हुए सामाजिक एवं संवेगात्मक समस्याओं के अवबोधन, क्योंकि इस स्तर पर बच्चों के संवेगात्मक समस्याएँ भी प्रारंभ हो जाती हैं, जो छः छः से लेकर आठ तक के बच्चों में अक्सर करके बहुत अधिकता पाई जाती हैं। अच्छा, अब हम देखेंगे नंबर पाँच। नंबर पाँच कहता है भावी अध्यापक अध्यापिकाओं में संप्रेषण का विकास करना। यानी कि अगर हम इसका जो Curriculum बना रहे हैं वो Curriculum का सबसे बड़ा उद्देश्य होता है कि टीचर जो बात कहना चाहता है उसको स्पष्टता से कह दे बिना झिझके हुए। यानी कि उस टीचर की बात का जो संप्रेषण होना चाहिए वो बहुत ही प्रभावपूर्ण होना चाहिए, जिससे बच्चे उसको सीरियसली समझ सकें। और इसी में कड़ी में हम आगे देखेंगे पॉइंट नंबर सिक्स, पारस्परिक सहयोगात्मक स्थापन करने में कुशलता बनाना। यानी कि टीचर जब सिखाता है बच्चे को तो उसके अंदर पारस्परिक सहयोगात्मक स्थापना जो है बननी चाहिए। बच्चे को अपने आप लगना चाहिए कि मुझे कुछ करना है, मुझे कुछ सीखना है, तो उसके अंदर सहयोग की भावना भी आनी चाहिए, ठीक है ना। ये सब चीज़ें हमारे पाठ्यक्रम में समायोजित की जाती हैं। इसी प्रकार हम देखेंगे क्वेश्चन पॉइंट नंबर सेवन। तो सेवन में देखिए हमने जो रखा है वो बहुत ही महत्वपूर्ण रखा है, जैसे खेल कूद है, शारीरिक व्यायाम है तथा पाठ्य पाठ्य सहगामी क्रियाओं में दक्ष होने की क्षमता विकसित करना है। यहाँ पर हमने टीचर के लिए स्पोर्ट्स की व्यवस्था की, फिजिकली व्यवस्था की और जो टीचिंग एड्स हैं उनको यूज करने के लिए, क्षमता विकसित करने के लिए इस पॉइंट को रखा।
और इसका अंतिम और लास्ट पॉइंट है आठवां। उस आठवें पॉइंट को जरा एक बार ध्यान से समझें, ठीक है ना। शोध कार्य की उपादेयता को समझने की समझ विकसित करना, यानी कि शोध कार्य जब किया जाता है, यानी किसी भी चीज़ पर हम डिस्कशन करते हैं, उस पर डिस्कस करते हैं, तो उस डिस्कशन में उसकी उपयोगिता क्या है, उसका मतलब क्या है, उसका उद्देश्य क्या है, ये सब चीज़ें हमें समझनी चाहिए। क्योंकि हम जब, जब भी कभी कोई पाठ्यक्रम या कोई भी Curriculum बनाते हैं तो उसका कोई ना कोई उद्देश्य होता है, तो वो उद्देश्य की पूर्ति करना भी आवश्यक है। चलिए अब बढ़ते हैं हम problem of pre primary education of curriculum, यानी पूर्व प्राथमिक शिक्षा के पाठ्यक्रम की समस्या, यानी कि Curriculum में क्या-क्या समस्याएँ आती हैं उनको जरा समझने की कोशिश करते हैं। प्राथमिक शिक्षा के उद्देश्यों के क्रियान्वयन में निम्नलिखित समस्याएँ उत्तरदायी हैं। तो कौन सी कौन सी समस्याएँ आती हैं वो जरा हम इसमें समझने की कोशिश करेंगे। तो नंबर पहला है इसमें प्राथमिक शिक्षा का दोषपूर्ण पाठ्यक्रम। हमारे यहाँ जो Pre-Primary Education बनाई गई है वो उसके अंदर कुछ ऐसी चीज़ें हैं जो हमारे लिए हानिकारक साबित होती हैं, तो इसीलिए उसमें सुधार की थोड़ी सी आवश्यकता है। अगला पॉइंट हम देख रहे हैं सेकंड वाला, वो है प्राथमिक विद्यालयों के अध्यापकों की जो शिक्षा संस्थाएँ हैं वे विश्वविद्यालयों की शैक्षिक जीवन धारा के विपरीत हैं। इसके कारण सिद्धांत एवं व्यवहार में कोई साम्य नहीं है, इसलिए विद्यालयों की दैनिक गतिविधियों उनकी समस्याओं में मेल नहीं खाती। यानी कि यूनिवर्सिटी लेवल की जो परीक्षाएँ हैं, यूनिवर्सिटी लेवल का जो Curriculum बनाया गया है वो जो है वास्तविक स्थिति से थोड़ा सा अलग हटके है। गतिविधियाँ जो है वो समस्या को समाधान में नहीं कर पाती, समस्या का समाधान नहीं कर पाती, यानी कि उसके जो दैनिक सिद्धांत हैं वो सिद्धांत हमारे व्यवहार में नहीं आ पाते। ठीक है, इसी प्रकार नंबर थर्ड देखेंगे हम, ज़्यादातर संस्थाएँ मध्यम कोटि की हैं जो सरकारी हैं, वहाँ छात्र पढ़ने ना आकर मिड डे मील के समय ही आते हैं, शैक्षिक वातावरण उपयुक्त नहीं है, अध्यापक पढ़ाना नहीं चाहते। अर्थात तो वहाँ हम देख रहे हैं कि जहाँ भी ये व्यवस्थाएँ हैं वहाँ सरकारी संस्थाएँ तो उपस्थित हैं, पर सरकारी संस्थाओं में टीचर पढ़ाना पसंद नहीं करते और ना ही उन बच्चों को बहुत सारी सुविधाएँ मुहैया करा पाते हैं जो एक प्राइवेट इंस्टीट्यूशन करा पाता है। तो इन सब चीज़ों को देखते हुए वो बच्चा जो है उन चीज़ों से पिछड़ जाता है जो प्राइवेट इंस्टीट्यूशन उनको दे पाते हैं, जिसके कारण बच्चा बहुत ही पीछे जो है अपने आप को समझना, समझने लगता है। तो ये जो समस्याएँ हमारे सामने जो, अ, आ रही हैं, इन समस्याओं को हम एक तरह से इग्नोर नहीं कर सकते, इनको इग्नोर नहीं कर सकते, इसमें हमें आगे बढ़ना ही होगा। चलिए चलिए अब नंबर देखते हैं फोर। तो नंबर फोर कहता है अधिगम को स्थायी बनाने के लिए नवाचारों का प्रयोग नहीं किया जाता है तथा प्रशासन दोषपूर्ण होता है। यानी कि जहाँ भी ये व्यवस्थाएँ बनाई गई हैं वहाँ पर जो नए-नए प्रयोग नहीं किए जाते, बल्कि नए प्रयोगों से दूर भागा जाता है। और जो वहाँ पर प्रशासनिक व्यवस्था की गई है वो भी प्रशासनिक व्यवस्था भी वहाँ पर बहुत सारी परेशानियों से घिरी हुई है, यानी कि दोषपूर्ण है।
इसलिए हमारी जो प्राथमिक शिक्षा है उसका जो पाठ्यक्रम है वो संपूर्ण रूप से हमें वो प्रतिफल नहीं दे पाता जो प्रतिफल हम सोचकर चलते हैं। अब बात करेंगे इसके Curriculum पैटर्न की, यानी कि Curriculum पैटर्न हमको किस तरीके से बताया गया है, यानी कि पाठ्यक्रम प्रारूप। तो पाठ्यक्रम प्रारूप जो होता है वो किस तरीके से तैयार किया जाता है, उसके कुछ पॉइंट्स हैं। तो उन पॉइंट्स को हमने एक चित्र द्वारा निरूपित किया है, ठीक है। तो उस चित्र द्वारा हम इस पूरे प्रकरण को एक स्पष्टीकरण से समझने हैं, समझते हैं। चलिए प्रारंभ करते हैं पाठ्यक्रम प्रारूप यानी कि Curriculum पैटर्न। तो इसका सबसे पहला जो पॉइंट आता है वो वहाँ से हम करते हैं भारतीय विकासशील यानी उभर-, उभरता हुआ भारत। इस पॉइंट से हम प्रारंभ करते हैं। चलिए तो देखिए सबसे पहले पॉइंट आएगा इसमें भारतीय विकासशील उभरता हुआ भारत, यानी कि इसमें हम सबसे पहले भारत की जो कंडीशन है, स्थिति है, पोजीशन है, हमारा भारत विकासशील है, तो विकासशील भारत के अंतर्गत हम इसका पाठ्यक्रम तैयार करेंगे, क्योंकि हमारे पास उतनी सारी सुविधाएँ नहीं होंगी जो अन्य कंट्रीज जो इतनी सारी सुविधाएँ उपलब्ध करा पाते हैं, क्योंकि हमारा कंट्री एक, अ, जो है विकासशील है, न कि विकसित देश है। तो डेवलपिंग कंट्री और डेवलप्ड कंट्री में ये फ़र्क रहता है, इसीलिए हम लोग इसको यहीं से प्रारंभ करते हैं कि आखिरकार हमारा जो है डेवलपिंग कंट्री है। इसके बाद हम सेकंड पॉइंट पर पहुंचते हैं, वो आता है प्राथमिक शिक्षा कॉमा छात्राधिगम कॉमा प्रक्रिया एवं नियोजन का मनोविज्ञान। तो इसमें ये जो कहता है वो ये कह रहा है प्राथमिक शिक्षा जो होती है वो छात्राधिगम पर निर्भर करती है और उसका नियोजन मनोवैज्ञानिक तरीके से किया जाना चाहिए, ठीक है ना। ये सारे पाठ्यक्रम बनाते समय हमें इसमें ध्यान रखना चाहिए। इसके अगला पॉइंट में हम देख रहे हैं, आप इस ग्राफ में समझ पा रहे होंगे, ठीक है ना, आकलन कॉमा मूल्यांकन कॉमा सुधारात्मक शिक्षण, यानी कि जो भी हमने बनाया है उस पाठ्यक्रम के अंदर आकलन भी होना चाहिए, यानी कि उसका जो है एवेल्यूशन होना चाहिए, मूल्यांकन भी होना चाहिए और उसका सुधारात्मक शिक्षण भी होना चाहिए, यानी कि उसमें रीइंफोर्समेंट भी होना चाहिए। नीचे अगला पॉइंट है, अगर अगले पॉइंट में आप देखना स्वास्थ्य एवं शारीरिक शिक्षा, क्योंकि बच्चों की शारीरिक शिक्षा और स्वास्थ्य शिक्षा की जानकारी भी शिक्षक को होनी चाहिए, वो उसको किस तरीके से मैनेज किया जाएगा ये हमारे पाठ्यक्रम में पहले से ही समाहित होना चाहिए। उसके बाद आता है विद्यालय प्रबंधन, यानी कि उस शिक्षक को विद्यालय प्रबंधन का कार्य भी अच्छे से आना चाहिए। उसके बाद अगले पॉइंट पर हम जाएंगे तो देखेंगे मार्गदर्शन एवं परामर्श, और उसके बाद आता है क्रियात्मक, क्रियात्मक अनुसंधान यानी कि एक्शन रिसर्च। इन सब चीज़ों को देखते हुए हम इनमें हमने समझा कि आखिरकार developing country and primary education, evaluation और health and physical education, social management, sorry school management and guidance and counselling, और लास्ट आपका है एक्शन एंड रिसर्च। ये सारे जो पार्ट हैं वो हमारे Curriculum पैटर्न के हैं। इन सब पा-, पैटर्नों को हम लोगों को समझना होगा, ठीक है ना। इन सब चीज़ों को देख, देखते ही हमारा जो पैटर्न तैयार किया जाता है।
ये ग्राफिकल पैटर्न तैयार करने में हमें बहुत टाइम लगा और बहुत ही मेहनत लगी। इस इस चीज़ को आपको समझना होगा। अगर ये वीडियो आपको पसंद आ रही है तो प्लीज़ इसे लाइक कर दें और शेयर ज़रूर करें और प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें। चलिए तो आगे बढ़ते हैं। प्राथमिक स्तर पर पाठ्यक्रम प्रारूप के अंतर्गत सैद्धांतिक क्षेत्र में भारतीय विकासशील समाज कॉमा प्राथमिक शिक्षा का अधिगम, प्रक्रिया नियोजन एवं स्वास्थ्य एवं शारीरिक शिक्षा आकलन, मूल्यांकन, सुधारात्मक शिक्षण, विद्यालय प्रबंधन कॉमा मार्गदर्शन एवं परामर्श कॉमा क्रियात्मक अनुसंधान के साथ भाषा शिक्षण कॉमा विज्ञान, गणित, पर्यावरण शिक्षा शिक्षण अभ्यास प्रतिमानों के परीक्षण को सम्मिलित किया गया तथा विद्यालय अनुभव में इंटर्नशिप को रखा गया। साथ ही प्रयोगात्मक कार्य को भी महत्व दिया गया। यानी कि इस लेवल पर अगर हम पूर्व प्राथमिक शिक्षा की बात कर रहे हैं तो इसको हम विकासशील, भारतीय विकासशील समाज है तो इसलिए भारतीय विकासशील समाज के अनुरूप इसको बनाया गया। यानी कि प्राथमिक शिक्षा का अधिगम बनाया गया, प्रक्रिया नियोजन बनाया गया, स्वास्थ्य के लिए बच्चों के लिए शिक्षा का पैटर्न बनाया गया, उसका जो है जाँच कैसे करना है ये बनाया गया, वैल्यूशन कैसे करनी है बनाया गया, उसमें फिर सुधार कैसे करना है ये सारी चीज़ें, स्कूल को मैनेज कैसे करना है, उसको गाइडलाइन कैसे देनी है, उसको ट्रीटमेंट कैसे देना है, ठीक है, उसको फिर रिएक्ट कैसे कराना है, उसकी लैंग्वेज को कैसे डेवलप करना है, उसके साइंटिफिक फैक्टर कैसे बने रहे हैं, उसको मैथमेटिकली डाटा कैसे एक्चुअल फैक्चुअल बना रहेगा, ठीक है, इन्वायरमेंटली हम लोग उसको कैसे प्रिपेयर करेंगे, ठीक है, ये सारे जो प्रतिमान हमने इसमें निर्धारित किए, ये सारे प्रतिमानों को हमने इंटर्नशिप के ज़रिए उसको पहले टेस्टिंग किया कि एक बच्चे की इंटर जो टीचर्स को हम बनाने वाले हैं, टीचर्स को तैयार कर रहे हैं, उसको इंटर्नशिप के ज़रिए तैयार कर लें, क्योंकि वो एक प्रयोगात्मक कार्य हो जाता है, यानी कि उसका एक प्रैक्टिकल रूप हो जाता है, तो प्रैक्टिकल से हम उसे तैयार कर लेते हैं, ठीक है ना, ये चीज़ है। इस स्तर पर प्राथमिक शिक्षा प्रशिक्षुओं में निम्नलिखित दक्षताएँ विकसित करता है। यानी कि हम जो ये देख रहे हैं ये सारे प्रशिक्षु हैं आरबीएस कॉलेज के, तो अब इनमें हम देख रहे हैं कि ये जो प्रशिक्षु हैं इनके अंदर जो विकासशील विकास करना है दक्षताओं का, वो कैसे करना है, इसके लिए कुछ हमने पॉइंट्स लिए हैं, जरा उन पॉइंट को समझने की कोशिश करेंगे। पहला पॉइंट है क्रियाशील अन्वेषण का दायित्व संभालने की दक्षता का विकास करना। पहला पॉइंट क्या कहता है, क्रियाशील अन्वेषण। अन्वेषण का मतलब होता है रिसर्च। रिसर्च को हम किस तरीके से इस इनको समझने की कोशिश करते हैं, यानी कि एक्ट एक्ट कैसे करना है, किसी रिसर्च पर हमें एक्ट कैसे करना है, वो एक्ट कराया जाता है इन पर प्रैक्टिकली नॉलेज के जरिए। यानी कि हम इनको टारगेट देते हैं कि आपको ये इतने समय में पढ़ाना है, ये इतने समय में समझना है, ये सारी चीज़ें। अगला पॉइंट आता है मातृभाषा प्रथम भाषा तथा हिंदी राष्ट्रभाषा के रूप में तथा अन्य क्षेत्रीय भाषा यदि वह मातृभाषा के रूप में हो तो उन, उसमें दक्षता प्रदान करना। तो हम इसमें सबसे जो पॉइंट पहला लेते हैं, ये तो अन्वेषण का हो गया। दूसरा आता है लैंग्वेज का। लैंग्वेज में हमने सबसे पहले रखा मदर टंग, यानी कि बच्चे की जो मदर टंग है उसको सबसे पहले प्राथमिकता दी जाएगी, ठीक है ना। दूसरी आती है हमारी राष्ट्रभाषा जो हिंदी। वैसे हिंदी राष्ट्रभाषा नहीं रखी गई है, लेकिन हमारे राष्ट्र में जब सबसे ज़्यादा हिंदी बोली जाती है इसीलिए उसको राष्ट्रभाषा हिंदी कहा जाता है। ये ध्यान रखें आप लोग कि इस हमारे भारत में सबसे ज़्यादा राष्ट्रभाषा हिंदी बोली जाती है, इसलिए उसे राष्ट्रभाषा कह दिया जाता है। और तीसरी भाषा हमने रखी है क्षेत्रीय भाषा, जो कि हमने मातृभाषा के साथ को इसको किया है, क्योंकि इसमें अगर हमने दक्षता प्रदान कर ली तो बच्चे को कंटेंट समझाने में हमारे लिए आसानी होगी। तीसरा पॉइंट है गणित एवं पर्यावरण में दक्षता प्रदान एवं पर्यावरण से परिचित कराना, क्योंकि टीचर को अगर गणित की नॉलेज है, पर्यावरण की नॉलेज है, तो वो उसको एटमॉस्फेयर को एडजस्ट कर लेगा। चौथा पॉइंट है विषयों के संचालन हेतु प्रशिक्षुओं को दक्षता प्रदान करना, यानी कि टीचर को अपने विषय पर भी पकड़ होनी चाहिए, बहुत अच्छी पकड़ होनी चाहिए। पांचवा पॉइंट आता है क्रियाशील अन्वेषण का दायित्व संभालने की क्षमता प्रदान कर सैद्धांतिक एवं व्यवहारिक ज्ञान प्रदान करना। अगर हम टीचर को व्यवहारिक ज्ञान प्रदान नहीं कर पाएंगे तो वो उस चीज़ को नहीं समझ पाएगा। इसी चरण में छठवां पॉइंट है सीखने के उन सिद्धांतों का प्रशिक्षण देना जो शैक्षिक वातावरण मस्तिष्क संचालन को उन्नत एवं समृद्ध बनाने का ज्ञान प्रदान करते हैं। यानी कि मस्तिष्क के साथ साथ हमें उस संचालन को एट, अपडेट रखना है। अपडेट रखने के लिए भी हम लोगों को उसे आ, समझाना होगा, यानी टीचर अपने ज्ञान को अपडेट कैसे रख सकता है, क्योंकि पुराना ज्ञान अक्सर करके ज़्यादा दिन साथ नहीं जाता, उसको अपडेट करना ही पड़ता है। चलिए अब आगे बढ़ते हैं हम लोग। इस प्रकार यह प्रशिक्षण छात्रों को J B T comma D Ed ये सारे कोर्सेज हमारे यहाँ चलते हैं। जैसे कि अभी चल रहा है बी टी सी है, डी एल एड है के नाम से डिप्लोमा प्रमाण पत्र प्रदान करता है, जिससे निम्नलिखित योग्यताएं विकसित होती हैं। यानी कि अगर हम स्टूडेंट्स को देखें तो पूर्व प्राथमिक स्तर पर जैसे B T C D L Ed चल रहा है, एक हमारे यहाँ बी एड भी चलता है, ठीक है, बी एड जो हमारा जूनियर लेवल के लिए सिक्स से लेकर एट तक के लिए चलता है, लेकिन अभी फिर उसे प्राइमरी में भी सम्मिलित किया गया है। अब हमारे यहाँ एम एड चलता है। तो ये सारे एजुकेशन कोर्सेस हैं। तो इसके लिए क्या क्या पॉइंट है हमारे पास, हमें इन्हें समझने की कोशिश करनी होगी। जैसे पहला पॉइंट है मातृभाषा प्रथम भाषा के रूप में और हिंदी राष्ट्रभाषा के रूप में अन्य क्षेत्रीय भाषा जो मातृभाषा के रूप में दक्षता प्रदान होनी चाहिए, ठीक है। अगला पॉइंट है गणित और पर्यावरण अध्ययन, जिसमें भौतिक विज्ञान और सामाजिक विज्ञान सम्मिलित हों, शिक्षण में दक्षता प्रदान करना है। और इसका लास्ट पॉइंट आता है तीसरा पॉइंट, क्रियात्मक दक्षता तथा सीखने के सिद्धांत में दक्षता प्रदान करना है।
ये तीनों पॉइंट हमें ये समझाते हैं कि आखिरकार हम इसमें एक टीचर को परफेक्ट टीचर कैसे बना सकते हैं। सबसे पहले उसको लैंग्वेज समझा करके उसे लैंग्वेज समझनी है, बच्चे की मदर टंग समझनी है, उसको मदर टंग में और उसको क्षेत्रीय भाषा में ही उसको एक्सप्लेन करना है, उसे समझाना है। उसके बाद उसे गणित और पर्यावरण पर ध्यान देना है कि यानी कि उस बच्चे के अंदर तार्किक क्षमता होनी चाहिए और उसके पर्यावरण को यानी उसके एटमॉस्फेयर को एडजस्ट करके ही हमें आगे बढ़ना है, क्योंकि अगर हम उसका एटमॉस्फेयर नहीं समझ पाए तो हम समझ लीजिए कुछ नहीं कर पाए। तो इसीलिए उसका एटमॉस्फेयर समझना भी ज़रूरी होगा, क्योंकि उसके साथ साथ एटमॉस्फेयर में उसके भौतिक और ये है भौतिक और सामाजिक सामाजिक विज्ञान को सम्मिलित किया जाता है। अच्छा, उसके सिद्धांतों को भी समझना है हमें, है ना। इन सब चीज़ों को देखते हुए आज हमने जो वीडियो तैयार किया उस वीडियो में हमने ये सारी चीज़ें कंप्लीट की। अब हम जो नया नेक्स्ट वीडियो लेके आने वाले हैं वो है नेक्स्ट टॉपिक है हमारा pre service teacher education on secondary level, यानी कि माध्यमिक स्तर पर पूर्व सेवारत शिक्षा माध्यमिक लेवल पर लेके आएंगे। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और हमारी इस वीडियो को एक बार लाइक ज़रूर करें, और अगर आपका कोई और साथी पढ़ रहा है तो उसे शेयर कर दें, ठीक है ना। इसी के साथ हम मैडम का स्पेशल थैंक कहेंगे जिन मैडमों ने हमें ये नोट्स प्रोवाइड कराए, उन्होंने हमें ज्ञान दिया, यानी कि Dr. Puneeta Maheshwari, H O D faculty of education, R B S college. Madam के अंडर गाइडेंस में हमने ये वीडियो तैयार किया जो कि आपके समक्ष पहुंचाया है। इसके साथ साथ मैं आपसे लोगों से बस एक ही बात कहूँगा कि मैडम के और सारे नोट्स और किसी भी चीज़ के टॉपिक से आप रिलेटेड जो बी एड, बी टी सी या एम एड के थ्रू आपको चाहिए तो हमें आप कमेंट कर सकते हैं। और प्लीज़ इस चैनल को एक बार सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए। बहुत बहुत धन्यवाद, मिलते हैं।